Welcome to my mini vlog. Ready है ना विशाल? आज का दिन हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपने मुमताज़ महल और शाहजहाँ की स्टोरी तो ज़रूर सुनी होगी। मुमताज़ महल के इस दुनिया को अलविदा करने के बाद शाहजहाँ ने उनके लिए ताजमहल बनाया था। लेकिन कितना खूबसूरत होना कि कोई आपके जीते जी आपको ये एहसास दिलाए कि आप उनके लिए कितनी अहमियत रखते हैं, कि वो आपसे कितना प्यार करते हैं। यही एग्जाम्पल के साथ आज की स्टोरी होने वाली है शीतल भाभी और मोहित भैया की। शीतल भाभी का बचपन से सपना था कि उनका एक खुद का Salon हो और वही सपने को आज मोहित भैया पूरा करने जा रहे हैं। आज शीतल भाभी का खुद के salon the vanity by Sheetal Sharma का Inauguration की पूजा है और इसी फंक्शन को अटेंड करने के लिए मैं मेरे भाई VISHAL ANTHWAL के साथ यहाँ पर आई हुई हूँ। अगर आप DEHRADUN से हैं तो राजपुर रोड के THE VANITY SALON को एक बार ज़रूर विजिट करिएगा। अरे आप इनसे तो मिले ही नहीं, ये है मंत्रा, शीतल भाभी और मोहित भैया की प्यारी सी बेटी। जितनी देर तक भैया भाभी पूजा कर रहे थे मुझे मंत्रा को संभालने की जिम्मेदारी मिली हुई थी। लगभग आधे घंटे तक ही मंत्रा मेरे पास रह पाई, उसके बाद वो मम्मी पापा के पास चली गई थी और फिर पूजा अटेंड करने लग गई थी। एक डेढ़ घंटे तक ये पूजा चली, जिसके बाद हम लोगों को बहुत भूख लगी थी तो Salon के पास में एक रेस्टोरेंट था जहाँ पर हमने खूब सारा खाना खाया। ये मैं एक गढ़वाली गाने पे थिरकते हुए। उसके बाद मंतू के साथ मंतू के घर हम लोग जा रहे हैं क्योंकि वहाँ पर एक सरप्राइज़ वेट कर रहा है। मुझे ना ऐसा लगता है मंत्रा विशाल को ज़्यादा लाइक करती है, उसके साथ बहुत अच्छे से टाइम स्पेंड करती है, हंसती भी है। मेरे पास पाँच दस मिनट रहती है फिर रोने लग जाती है, या फिर थोड़ा सा मैं उसको थपथपाऊंगी तो फिर सो जाती है। आज मंत्रा को टेन मंथ्स पूरे हो रहे हैं तो हम मंत्रा का टेन मंथ्स वाला केक कट करेंगे। इस सेलिब्रेशन को भी इंजॉय करने के बाद आज का VLOG खत्म होता है। Thank you so much for watching this video. Bye bye.